हाय फ्रेंड्स, होप आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपको एक रियल लाइफ इंसिडेंस बताने वाला हूं जो हुआ था 22 फरवरी 1980 में। विस्पी और राटो, एक पारसी परिवार के दो बेटे, जिन्होंने 23 फरवरी को एक मोटर रैली में हिस्सा लेना था और इसी के लिए वो एक दिन पहले अपनी गाड़ी को लेकर निकल गए उसका इंजन टेस्ट करने, पर वो कभी वापस से नहीं लौटे। उनकी गाड़ी एक पेड़ में टकरा गई और दोनों की ऑन स्पॉट डेथ हो गई। एक घर के दो जवान अगर बच्चे इकट्ठे चले जाएं तो सोचिए माँ बाप के लिए वो कितना पेनफुल होगा। पर कहते हैं ना, there is no flaw in the God's master plan, because इस एक इंसिडेंस ने सिर्फ उस परिवार की नहीं पर लाखों लोगों की जिंदगी बदल दी। फ्यूनरल के उनतीसवें दिन उनकी पड़ोसन उनके पास भागी भागी आई और उनको बोला कि आपके दोनों बच्चों की Spirits आपसे ऑटोमेटिक राइटिंग के थ्रू बात करना चाहती है। जिन लोगों को नहीं पता ऑटोमेटिक राइटिंग, मैं बता देता हूं। अपने हाथ में पेन पकड़कर उसको पेपर पे रख देते हैं और Spirit खुद गाइड करती हैं जो भी वो उस इंसान को उस पेपर पे लिखवाना चाहती हैं। हाँ, इसमें दो चीज़ें ज़रूरी हैं, उन Spirits की विलिंगनेस और उस इंसान की इंट्यूटिव पावर। पर ये कोई थ्रिलर स्टोरी नहीं, ये रियलिटी है Khorshed Bhavnagri और उनके हस्बैंड रूमी की लाइफ की। और इसी पे उन्होंने एक बुक लिखी, the laws of the spirit world, जिसमें वो सारे ऑटोमेटिक राइटिंग्स की कंपाइलेशन है और उनका meaning, what really Spirtuality means. In fact उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ों के आंसर दिए हैं जो हम सवाल ज़िंदगी में करते हैं, जैसे why am on planet earth, what's the purpose, क्या मेरी कोई Guiding angle है, या फिर is there life after death. Yes, it can answer so many of your questions. So stay in the video till the very end. पर इन सभी सवालों के जवाब से पहले एक चीज समझना बहुत जरूरी है। We are not human beings having spiritual experience, but we are spiritual beings having human experience. जी हाँ, जो पहला थॉट प्रोसेस में चेंज इस किताब पढ़ के मेरे अंदर आया ना, वो था डेथ को पॉजिटिवली लेना। विस्पी और राटो ने एक्सप्लेन करा कि डेथ या फिर मटीरियल डेथ के बाद हमारी Spirit अपने घर वापस चली जाती है, because एक Spirit का असली घर Spirit world है। और ये Spirit world के सात रेलम है और उसके अंदर उनके अपने दस दस स्टेजेस, जिसमें जो सबसे लोअर रेलम है वो सबसे डार्केस्ट है और जितनी भी नेगेटिव डिफॉर्म जिन्होंने बहुत बुरे कर्म किए होते हैं वो उस रेलम में जाते हैं और वो खुद रेलम जो है उसमें और बहुत सी पीड़ाएं हैं। एंड ऐसे ही सेकंड थर्ड जो है वो डार्क रेलम्स है। फोर्थ रेलम थोड़ा थोड़ा हमारे अर्थ से मिलता जुलता है। And fifth, sixth and finally seventh, the upper most realm, वो इतना सुंदर और ब्यूटीफुल है जिसकी हम इमेजिनेशन भी नहीं कर सकते।
पर क्या भगवान डिसाइड करते हैं कि हम कौन से रेल्म में जाएंगे? नहीं, ये डिसाइड करता है हमारा खुद का सबकॉन्शियस माइंड, क्योंकि हमारे आकाशिक रिकॉर्ड में वो सब दर्ज हो रहा है जो हमने इस धरती पे किया है, और इसी के बेसिस पे कि वो कर्मा कैसे थे, गुड बैड, हम कैसे इंसान थे, हमने कैसे इस दुनिया को ट्रीट करा, उस बेसिस पे हमारा सबकॉन्शियस माइंड ऑटोमेटिकली हमारे Spirit को लोअर या अपर या जो भी उसका सही रेल्म है उसमें डायरेक्ट कर देता है। ये पढ़ने के बाद जो इमीडिएट सवाल मेरे दिमाग में आया वो था कि फिर Spirit world अपना घर छोड़ के अर्थ पे आती क्यों है? ये बर्थ रीबर्थ का चक्कर क्यों है? एक्चुअली Spirit world में हर Spirit का पर्पस है खुद को प्रोग्रेस करना और हायर रेल्म पे जाना, पर वहां पे ऐसा करना एक लंबा प्रोसेस है और इसीलिए Spirits अर्थ पे आती हैं, डिफरेंट ट्रेनिंग, चैलेंजेस और टेस्ट देती हैं और वो अपनी प्रोग्रेस को स्पीडन अप करती हैं। इनफैक्ट विस्पी और राटो ने बताया कि कोई Spirit कहाँ जन्म लेगी, कैसे चैलेंजेस और कैसे टेस्ट से गुजरेगी, वो भी वो खुद डिसाइड करती है। जी हाँ, वो ऐसे डिसीजन लेते हैं कि अल्टीमेटली Spirit world में उनको प्रोग्रेस मिले। पर हम जब लोग प्लानेट अर्थ पे आते हैं तो हम ये सब कुछ भूल जाते हैं, बिकॉज हमारे कॉन्शियस माइंड में ऐसा कुछ नहीं होता। ये सब कुछ होता है हमारे डीप सबकॉन्शियस माइंड में। थर्ड क्लैरिटी जो मुझे इस बुक ने दी वो था difference between earthly crimes and sin. Yes, earthly crime decide करते हैं एक स्टेट, एक कंट्री या एक जगह के लॉज, और इसमें सजा सिर्फ तभी मिलती है जब क्राइम प्रूव हो जाए। पर सिंस हमेशा रिकॉर्ड हो रहे होते हैं, बिकॉज हमारा कोई भी कर्मा अच्छा बुरा हमारे आकाशिक रिकॉर्ड्स में दर्ज हो रहा है। तो किसी ने देखा, किसी ने नहीं देखा, हमें उसकी सजा आज मिली चाहे नहीं मिली, पर वो कर्मा तो रिकॉर्ड हो ही रहा है। और इसीलिए विस्पी और राटो ने कहा कि हर इंसान को ना अपने इंटेंशंस चेक करते रहना चाहिए। जैसे लेट्स से किसी इंसान ने ना बहुत दान दिया, कोई बहुत बड़ा दानवीर है, पर उसके दिल में इंटेंशन ये थी कि लोग मेरी वाह-वाह करें, मैं फेमस हो जाऊं, लोग मुझे पूजना शुरू हो जाएं, तो अगर उसकी इंटेंशन सही है ना तो उसका कर्मा सही हो ही नहीं सकता। इसीलिए डजेंट मैटर दैट आज आप पकड़े गए कि नहीं पकड़े गए, ऑलवेज रिमेंबर गॉड का कैमरा 24 घंटे चल रहा है। एक चीज़ जो मैंने पहले कहीं नहीं पढ़ी थी और वो है हम सबकी Guiding angle. जी हाँ, हम सबकी Guiding angle या एंजल्स हैं। और पता है ये लोग कौन हैं? ये वो लोग हैं जो इस अर्थ पे भी हमारे बहुत क्लोज थे और बहुत पॉजिटिव और वाइट सोल्स थे। अब उन्होंने दोबारा रीबर्थ नहीं लिया और वो Spirit world में है, और हमारी Spirit रोज़ उनसे मिलने जाती है Spirit world में। और ये कब होता है? जब हम अपनी डीपेस्ट स्लीप में होते हैं और कहीं हमारी Spirit वहाँ पे खो ना जाए तो हमारी बॉडी से लेकर हमारी Spirit तक एक कॉर्ड जुड़ी होती है जिसे बोलते हैं सिल्वर कॉर्ड, जो हमेशा हमें बांधे रखती है हमारी बॉडी के साथ।
ना जब मैंने इसे पहली बार सुना, मुझे सच में ना कुछ कॉन्फिडेंस आया कि हाँ, यू नो, मैं सुबह उठता हूँ ना तो I also feel like I got solution from somewhere and I felt very nice that maybe that solution is come from a higher and the good energies which I am associated with. एक और चीज़ जो मैंने इस बुक में पढ़ी, जो मैंने पहले कहीं नहीं पढ़ी थी, बट यस, ये बात बताने से पहले मैं प्लीज़ हाथ जोड़कर सबको हम्बली कहना चाहता हूँ कि मैं किसी के इमोशन हर्ट नहीं करना चाहता। ये जो नेक्स्ट चीज़ है मैं सिर्फ आपको वैसे ही बता रहा हूँ जैसे मैंने इसे पढ़ा और समझा। अब कई बार हम देखते हैं कि कोई बच्चा या कोई बहुत छोटी उम्र में शरीर छोड़ देता है, तो ऐसा क्यों होता है? इसका एक कारण इस बुक में बताया गया है कि जब एक सोल यहाँ पे आती है अपनी ग्रोथ के लिए और उसे लगता है कि वो ग्रो नहीं कर पा रही, इनफैक्ट उसके आसपास इतनी नेगेटिविटी है कि वो डीग्रो कर रही है और उसे डर लगने लगता है कि कहीं वो नीचे वाले रेलम में गिर ना जाए, तो उसका सबकॉन्शियस भगवान से प्रार्थना करता है कि वो उसे वापस बुला ले, और अगर भगवान को सही लगता है तो वो उन्हें वापस बुला लेते हैं। तो अगर आप लोग सोच रहे हैं कि इन सब रिलम में से भगवान कौन से रिलम में रहते हैं, तो वो इनमें से किसी भी रिलम में नहीं रहते, वो इससे भी परे हैं और इससे भी ऊपर हैं। नाउ मुझे नहीं पता आपको ये book summary सुनकर कैसा लगा, बट मैं आपको तहे दिल से बता रहा हूँ, ये उस बुक का शायद सिर्फ दो परसेंट है। ये बुक बहुत ही इंटेंस है और अगर कोई Spirtuality को डीपली समझना चाहता है उसके लिए एक बहुत अच्छी बुक है। कोई खुद को हील करना चाहता है, मुझे आज भी ध्यान है मैंने ये बुक पढ़ी थी 2017 में and it was a low phase of my life and it really help me. I have no friends who have healed from the personal loss because of this book. So मैं ये बुक सबको रिकमेंड नहीं, हाईली रिकमेंड करूंगा, ज़रूर पढ़िएगा। और वीडियो को अभी तक यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इसे लाइक करिए, इसे शेयर करिए, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करेगा। बहुत बहुत थैंक यू।